जिस तरह हम प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर को डिस्कस कर रहे थे, तो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर को ड्रा करते हुए या ग्राफ बनाते हुए जो या उसको इस्तेमाल करते हुए कुछ बुनियादी हकायक हैं जिनको हमें देखना होगा, और वो हकायक हमारे दो हमारी हेडिंग्स के अंदर आएंगे, जिसमें हम पहली है that is called the principles, वो असूल जिनके तहत प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर पर काम करते हुए हमें गौर करना होगा। तो पहली चीज़ ये है कि हमारा जो भी पैदावार में मौजूद एंटरप्रेन्योर है उसको देखना होगा कि जो रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड हैं। अब अगर हम देखें तो हम ये पहले लेक्चर्स में भी बात कर रहे थे, तो अब आप कहेंगे कि चूंकि अब तो हम टोटल इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, तो क्या टोटल इकोनॉमी में भी रिसोर्सेज लिमिटेड हैं? तो जी हाँ, रिसोर्सेज हमेशा जिस भी फॉर्म में होंगे, जितने भी होंगे, वो जिस पर्पस के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे उस पर्पस के लिए हम अगर कहें तो वो लिमिटेड होंगे, क्योंकि एक आखिरी हद ज़रूर मौजूद रहती है जिसके आगे हम उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, और उसके बाद अगर होगा तो उसको बढ़ावा देने के लिए नई टेक्नोलॉजी या उसकी क्वांटिटी को बढ़ाने की ज़रूरत होगी। इसीलिए जब स्केर्स रिसोर्सेज की बात की जाएगी तो हमें ये देखना होगा कि वो रिसोर्सेज एक से ज़्यादा जगहों पर इस्तेमाल हो सकते हैं। एक ही खेत मुख्तलिफ पैदावार के लिए इस्तेमाल हो सकता है, एक ही फैक्ट्री में मुख्तलिफ़ किस्म की पैदावार की जा सकती है, एक ही दुकानदार मुख्तलिफ़ अशिया को सेल कर सकता है, एक ही बिल्डिंग में मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ टाइम पे मुख्तलिफ़ काम किए जा सकते हैं। तो इन चीज़ों को देखते हुए जो अल्टरनेटिव यूज़ है उसको जब हम मद्देनज़र रखेंगे तो इसका मतलब है कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का हिसाब किताब हमें मौजूद रखना पड़ेगा। हमें एफिशिएंसी को देखना है। अब एफिशिएंसी से मुराद ये है, तो जब भी हम प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर को ड्रा करेंगे तो चूंकि हम वो वाले तमाम पॉइंट्स जो हम जिनको हम एफिशिएंट कह रहे हैं, तो एफिशिएंट पॉइंट वो हैं जो हमारे तमाम इस कर्व पर मौजूद होंगे। हालांकि प्रोडक्शन का अगर हम देखें, मैं यहाँ पे ड्रा करूँगी, तो अगर हम देखें तो डिफरेंट आइसोक्वांट्स इन साइड मूव कर रहे हैं, और अगर एक इसके अपोजिट चल रहा है तो ये भी उसके तमाम पॉइंट जो शो कर रहा है वो उसके मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन जो मैक्सिमम एफिशिएंट पॉइंट्स हैं वो ये होंगे जो इसके ऊपर मौजूद होंगे। और अगर एफिशिएंटली यूटिलाइजेशन को हम नहीं देखेंगे तो वो रिसोर्सेज जो अंडर यूटिलाइज रह जाएंगे वो एक्सटर्नैलिटी का बाइस बनेंगे। और इसमें एक चीज़ और बहुत अहम है, वो ये है कि हमारे जितने भी प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर्स हैं उनमें जब हमने बार बार बात की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट की, तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में अगर हम देखें तो तीन किस्म की हो सकती है, जिसमें हम एक चीज़ है जिसको हमने कहा कि इंक्रीजिंग अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, इसका मतलब है कि हमारे पास इसके साथ साथ डिक्रीजिंग अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी हो सकती है।
और इसी के तहत अगर देखें तो हम कांस्टेंट अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का भी कह सकते हैं। अब इस सारी चीज़ों को अगर हम बात करेंगे तो जो जनरल प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर है, इसमें हम जिस अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं वो इंक्रीजिंग अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, जिसका मतलब है कि हर नेक्स्ट पॉइंट पे प्रोडक्शन को लेते हुए जब भी हम आगे पैदावार के लिए सरमायादार मूव करता है, उसको पहले से ज़्यादा पिछले रिसोर्सेज जो वो ले रहा था उसको ज़्यादा सेक्रीफाइस करने होते हैं। अगर हम यहाँ से देखें, ये वाले फासले के मुकाबले में ये ज़्यादा है, अगली दफ़ा वो जाता है तो ये ज़्यादा है और अगले पॉइंट पे जाता है तो ये उससे ज़्यादा है। और ये इंक्रीजिंग अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का कॉन्सेप्ट ही प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर की असल शक्ल को ज़ाहिर करता है। अगर प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर को मैं कहूँ कि उसमें कांस्टेंट हमारे पास मौजूद हो, तो उसमें हम अगर कहेंगे तो वो यूं शक्ल की बजाय वो स्ट्रेट लाइन की शक्ल में हमारे सामने आएगा और उसके अंदर हमारे पास जितने यूनिट्स होंगे वो इक्वल फॉर्म में चल रहे हों। अब अगर हम इसकी अजम्पशंस पे आते हैं तो हमें इस अजम्पशंस में जो कुछ चीज़ों को देखना है वो ये हमारे सामने आएंगी कि हमें इसमें जितने रिसोर्सेज को कंसिडर करना है वो फिक्स्ड हैं, उनकी क्वांटिटी फिक्स्ड है और क्वांटिटी के साथ साथ available level of productivity means उसकी क्वालिटी। अगर एक खेत के हवाले से हम प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं तो जो उसकी क्वालिटी है उसको हम कांस्टेंट फॉर्म में देखेंगे कि अगर वो तीन जगहों पर इस्तेमाल हो सकता है तो तीनों में हमें सेम क्वालिटी लेके चलना है। तो इसी तरह अगर पानी कहीं इस्तेमाल हो रहा है तो उसकी क्वांटिटी को देखना और साथ क्वालिटी को भी देखना होगा। लेबर की प्रोडक्टिविटी है, जितने घंटे लेबर अगर एक मंसूबे में काम कर सकती है तो किसी दूसरे में कितनी देर काम, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमें उसकी एफिशिएंसी को भी मद्देनज़र रखना होगा और अवेलेबल टेक्नोलॉजी को भी देखना होगा। और जब हम फुल एम्प्लॉयमेंट ऑफ रिसोर्सेज की बात करते हैं तो अगर जितने यूनिट्स ऑफ प्रोडक्शन मौजूद हैं और अगर इकोनॉमी में हम देखें हमारे पास कंज्यूमर्स मौजूद हैं, तो सिस्टम में मौजूद जितने भी कंज्यूमर्स हैं, अगर हम एक तरफ कहें कि हमारे पास ए और बी दो कंज्यूमर्स मौजूद हैं, तो ये दोनों के दो कंज्यूमर्स जो हमारे पास यूटिलिटी की शक्ल में अगर हम देखें तो कंज्यूमर्स हैं।
और यही दोनों के दोनों कंज्यूमर्स को अगर हम देखें तो ये पैदावार की शक्ल में यही दोनों वहाँ पे जाके लेबर को प्रोवाइड कर रहे होंगे। और इसी तरीके से अगर हम देखें तो वहाँ पे अगर हमारे पास पैदावारी सारफ मौजूद है तो वो अगर दो प्रोडक्शन एक्स और वाई को प्रोड्यूस कर रहा है तो यही एक्स और वाई के जो दोनों यूनिट्स मैक्सिमम फॉर्म में अगर हैं तो वो ये वाला सारफ या कंज्यूमर हमारा इस्तेमाल कर रहा होगा। तो पूरी इकोनॉमी में कोई भी चीज़, चाहे वो पैदावारी रिसोर्स है या वो कंज्यूमर के लिए इस्तेमाल के लिए हमारे पास मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, उनमें से कोई भी चीज़ हम वेस्ट में नहीं लेके जाएंगे। इसीलिए इस मॉडल में हमारी अजम्पशन में टू गुड्स का कॉन्सेप्ट ज़्यादा इस्तेमाल होता है। और एक्सटर्नैलिटी में कोई भी चीज़ अगर हम देखें तो कोई एक काम करते हुए पैदावार के साथ साथ कोई चीज़ एज ए बायो प्रोडक्ट भी इस्तेमाल हो सकती है। तो वो बायो प्रोडक्ट को जो हम अगर कहें या एक एक्स्ट्रा, वो एक्सटर्नैलिटीज़ हम यहाँ पर काउंट नहीं करेंगे। इसमें अगर हम एक देखें तो कुछ चीज़ों के लिए पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटीज़ भी मौजूद होती हैं और कुछ जगहों पे कुछ चीज़ों के लिए नेगेटिव एक्सटर्नैलिटीज़ भी मौजूद होंगी। किसी इलाके में अगर ईंटों का भट्टा लगा हुआ है तो वो अपने मालिक के लिए तो पैदावार दे रहा है, इर्द गिर्द के लोगों के लिए मजदूरी अवेलेबल कर रहा है, लेकिन एनवायरनमेंट में जो धुआं जा रहा है वो नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी की शक्ल में इलाके में मौजूद मकीनों की सेहत को नुकसान देता है, तो ये नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी होगी। और इसी तरीके से अगर हम देखें तो बहुत से इदारे या पार्क या सोर्स उसी जगह पे बनने से वहाँ के इर्द गिर्द के लोगों को, सारफ को, सोसाइटी को जो पॉजिटिव बेनिफिट होता है और वो बेनिफिट जिसके लिए उसने कोई लागत पे ना की हो, तो वो उसके लिए पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी कहलाता है। तो ये अजम्पशंस और प्रिंसिपल्स वो बेसिक हकायक हैं जो प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर्स को बनाते हुए और पढ़ते हुए हमें मद्देनज़र रखने होंगे।